घर पर धूप बनाने के लिए हमें किन सामग्रियों की ज़रूरत होगी, आज इस एपिसोड में हम वही देखेंगे। आप सबको डॉली झा का प्यार भरा नमस्कार और आप देख रहे हैं ओम इंसेंस शो। धूप से जुड़ी हर जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के एपिसोड में हम देखेंगे कि घर पर धूप हम कैसे बना सकते हैं और उसके लिए किन सब सामग्रियों की ज़रूरत पड़ेगी। इस श्रृंखला में हमने तीन या चार वीडियोस का एक श्रृंखला रखा है, जिसमें कि आपने, आप अपने पहले एपिसोड में ये देख चुके हैं कि घर में हमें धूप बनाने के लिए कौन-कौन से औजार या कौन-कौन से टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपने वो एपिसोड नहीं देखा है तो आप वो भी देख लीजिएगा। उसके बाद आज के एपिसोड को शुरू करने से पहले हम ये बता देना चाहेंगे कि क्योंकि ये धूप हम घर में बनाते हैं, काफ़ी कम लागत में बहुत कम चीज़ों से बनता है, इसीलिए आप बिल्कुल जैसा बाजार से बनाया हुआ धूप होता है उसकी उम्मीद इससे ना करें। जैसे बाजार से हम धूप लाते लाते हैं तो पैकेट से ही खुशबू आने लगता है, पैकेट खोलते ही खुशबू आता है। जब हम धूप घर में जलाते हैं तो घंटों तक खुशबू रहता है और काफ़ी दूर तक खुशबू जाता है। उसकी उम्मीद आप ना करें। लेकिन ये ज़रूर है कि इस धूप को बनाने के बाद आपको इस बात का ज़रूर तसल्ली होगा कि आपने जो भी बनाया है वो आपके घर के वातावरण के लिए और आपके घर के हर एक इंसान के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है, जो आपको स्टोर बॉट बाजार से लाए हुए धूप में बिल्कुल भी नहीं मिल सकता। दूसरी बात ये कि क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल्स नहीं पड़ा है, इसीलिए ये आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं करेगा। और तीसरी बात ये कि ये धूप आप इसमें जितनी अच्छी सामग्री का प्रयोग करेंगे, ये धूप उतना अच्छा होगा। तो हम पहले एक थोड़ा सा इसका बेसिक जान लें कि घर पर जब हम धूप बनाते हैं तो उसके लिए हमें चार बेसिक चीज की जरूरत पड़ती है।
लकड़ी, जो कि हमारे यहाँ बेस का काम करता है। फिर होता है गोंद, जो हमारे कोन को बनाए रखता है। हम यहाँ आपको धूप कोन बनाना सिखाएँगे। तो जो हमारे कोन को बनाए रखता है, जब हम लूज Incense बनाते हैं, जब हम पाउडर वाला धूप बनाते हैं तो उसमें इसकी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन कोन में इसकी ज़रूरत होती है। तो हमारा बेस हो गया, हमारा गोंद हो गया, एक हमारा सुगंधी प्रदायक होता है, जिसको हम एरोमेटिक्स कहते हैं, वो हो गया, और एक हो गया हमारा जल। तो चार ये चीज़ होता है कि हम घर में जब धूप बनाएँगे तो इन सब चारों चीज़ों की ही ज़रूरत पड़ेगी, और इसमें हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस हैं, ये हम देखेंगे। लकड़ी का जैसे कि आप देख सकते हैं ये ये है चंदन की लकड़ी का बुरादा। अब ये चंदन की लकड़ी का बुरादा जो है, वो चंदन की लकड़ी का पाउडर जैसा नहीं है, ये इससे थोड़ा सा खुरदरा है। तो ये जो है हमारे बेस में बहुत अच्छा काम देता है, यानी कि हमारा जो धूप बनेगा, उसका जो शरीर है, वो इसी से निर्मित होगा। तो इसके जगह पर आप, अगर आपके पास कोई भी अच्छी लकड़ी हो, आप वो लीजिए। आप अपने बढ़ई के पास जो भी प्लाई डस्ट होता है या प्लाईवुड का जो डस्ट होता है, वो प्लीज़ ना लें। आप अपने घर में आप जिस, जैसा भी आपके लिए संभव हो, अच्छे से अच्छे क्वालिटी का धूप लें आप। सॉरी, अच्छे से अच्छे क्वालिटी का लकड़ी का बुरादा लें। सॉरी, एक बात कहना चाहेंगे आगे बढ़ने से पहले कि ये एपिसोड काफ़ी लंबा होने वाला है, तो आप आराम से इसको एक, जैसे अब जब हम पढ़ाई करते हैं तब कोई लेसन होता है, उस तरह से आराम से कहीं बैठ के पढ़िए। जब आपके पास आप अपना एक चाय कॉफ़ी कुछ लीजिए और आराम से इसको बैठ के सीखिए। तो ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया हमारा लकड़ी का बुरादा। इसके बदले जो है हम, जैसे मेरे पास ये लाल चंदन का पाउडर है, ये भी ले सकते हैं। आपके पास अगर ऐसा ये मेरे पास चंदन का शेविंग्स है, तो इसको अगर आप मिक्सी में पीस लेंगे, इसका पाउडर बना लेंगे और उसको आप मैदे वाली छन्नी से आप छान लेंगे तो भी ये पतला पाउडर बन जाएगा और ये हमारे काम आएगा। तो ये भी हम ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ देख रहे हैं तो हमारे पास ये दो प्रकार का लकड़ी है। ये है सरर, जिसको कि ऐसे ही उपले के ऊपर डाल दें तो भी ये धूप का काम करता है। ये सरर है। इसको भी अगर हम चाहें तो ओखली से बारीक कूट कर या और उसके बाद जो है मिक्सी में इसको पीस कर, इसको पहले हम एक्चुअली मिक्सी में नहीं पीस सकते क्योंकि ये टुकड़ा काफी बड़ा है और ये मिक्सी में पिसेगा नहीं ठीक से, तो इसीलिए आपको एक बड़ी ओखली में इसे कूट लेना है पहले, या फिर जैसा भी आपके लिए सुविधा हो। और उसके बाद इसको भी आप मैदे की छन्नी से छान कर बिल्कुल महीन करके, जैसा महीन ये है वैसा महीन करके फिर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये मेरे पास लकड़ी है जो सरर का ही है, जो और बड़ा है। तो अगर आपके पास कोई बढ़ई हो या घर के आसपास कहीं किसी कारपेंटर का या फर्नीचर का दुकान हो, आप उनके पास ले जाइए जो इसको इस तरह के छोटे टुकड़ों में तोड़ देंगे आपके लिए। और फिर आप इसको जो है उसी तरह से ओखली में या मिक्सी में पीस कर और इसको मैदे की छन्नी से छान कर आप ये भी लकड़ी के बेस में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी पहाड़ी इलाका में रहते हैं और आपके पास वहाँ पर बहुत सारे पेड़ हैं देवदार का पेड़ हो गया, चीर हो गया, इस तरह का कोई पेड़, अगर आप वहाँ उनकी लकड़ियाँ उठाते हैं, अच्छे क्वालिटी की लकड़ी, उसको सुखाकर, उसको भी ऐसे बारीक बनाकर आप उसको मिक्सी में पीस कर और छान के उसको भी यूज़ कर सकते हैं। कहने का ये मतलब कि आप कोई भी लकड़ी यूज़ करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का लकड़ी हो और वो लकड़ी जितना सुगंधित होगा, आपका धूप उतना सुगंधित बनेगा, क्योंकि ये जो है, ये ही हमारे शरीर जो है बनाएगा धूप का। तो ये बहुत ज़रूरी है। तो चार चीज़ों में पहला हो गया बेस, यानी लकड़ी तो ये हो गया हमारा लकड़ी। और उसके बाद जो हमारा दूसरा चीज़ है वो है गोंद। तो यहाँ पर मेरे पास ये गोंद कटीरा का पाउडर है। गोंद कटीरा जो हमारे लवली, रबड़ी फलूदा में डलता है, ये वो है। ये आपको छोटे छोटे टुकड़ों में भी मिलता है, लेकिन मेरे पास ये अमेज़न से लाया हुआ पाउडर है। और ये अगर आप एक बार में 500 ग्राम पाउडर ला, लाते हैं या फिर 100 ग्राम भी पाउडर लाते हैं, 100 ग्राम भी अगर आप लाते हैं तो ये आपका बहुत दिन चलने वाला है, क्योंकि गोंद बहुत कम लगता है। अगर आप धूप में ज़्यादा गोंद डाल देंगे तो वो धूप जलेगा नहीं। तो आपको बस धूप में उतना ही गोंद डालना है कि जितना धूप का कोन बन जाए। तो वो अनुपात हम आपको तब बताएँगे जब हम आगे वीडियोस में रेसिपी शेयर करेंगे आपके साथ। तो ये हमारा हो गया दूसरा रचक यानी गोंद। जो कमर्शियल Incense होता है यानी जो धूप जो बाज़ार में मिलता है, उसमें इसी के लिए इस गोंद का और लकड़ी दोनों का प्रयोग करने के लिए वो या तो मैदा लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं या फिर जिगत पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। तो मैदा लकड़ी और जिगत पाउडर दोनों एक्चुअली मिलने में थोड़ा डिफ़िकल्ट है, क्योंकि ये जब भी आपको मिलेगा ये आपको धूप पाउडर के साथ ही मिलेगा, तो ये आपको अलग मिलेगा नहीं। और दूसरी बात कि वो जब आप धूप से you know incense powder वाले से लेंगे तो ये आपको महँगा भी मिलेगा। तो उससे अच्छा ये है कि आप लकड़ी अलग ले लीजिए और ये गोंद अलग ले लीजिए। ये बहुत ही आराम से ये अमेज़न से मिल जाता है, ये मैंने भी अमेज़न से ही लिया है। तो ये हो गया हमारा दूसरा चीज। जो हमारा तीसरा चीज है एरोमेटिक्स, जो हमारे खुशबू के लिए जो हम इस्तेमाल करेंगे वो बहुत सारा है, तो उसको हम अभी लास्ट में डिस्कस करेंगे। उसके पहले हम ये डिस्कस कर लें कि जो तीसरी चीज जो हमें चाहिए वो है पानी। तो ये मेरे पास जो है लैम्बेंसी का रोज वाटर है और ये है मेरे पास केवड़ा जल, मोक्षा का है केवड़ा जल।
बाकी इसके अलावा मेरे पास गंगा जल भी है और सबसे आसान अगर आपके पास कुछ भी ना हो तो आप सीधा सीधी जो है नॉर्मल हमारा जो पीने वाला पानी होता है या जो हमारा नल का पानी होता है, आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। ये और केवड़ा जल या फिर गुलाब जल अगर हम लेते हैं तो खुशबू और थोड़ा ज़्यादा अच्छा होता है नॉर्मल पानी के अनुपात में। लेकिन अगर आप नॉर्मल पानी भी लेते हैं तो कम से कम धूप तो आपका बन ही जाएगा, ये बात तो गारंटीड है। प्लस दूसरी बात कि जब भी आप रोज वाटर लेंगे, गुलाब जल क्योंकि बाज़ार में बहुत सारे हैं, आप प्लीज़ उसके इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट को देख कर लीजिए। आप सिर्फ़ वैसा ही लेंगे जिसमें या तो सिर्फ़ गुलाब जल लिखा हो या फिर पानी और गुलाब एसेंस या ऐसा कुछ लिखा हो। ऐसा कोई भी आप नहीं लेंगे जिसमें प्रिजर्वेटिव हो। I am sorry to से लेकिन डाबर का गुलाब जल अगर आप देखेंगे उस लिस्ट के पीछे बहुत सारे सोडियम बेंजोएट और क्या क्या बहुत सारा कुछ होता है तो वैसा कुछ नहीं चाहिए। उसके, उससे अच्छा होगा कि आप प्लेन सिंपल पानी यूज़ कर लें। गंगा जल हम सबके घर में होता है और बहुत कम लगता है तो आप गंगा जल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो थोड़ा सा ग्रीन टी बना लीजिए, ग्रीन टी आप यूज़ कर सकते हैं। थोड़े से आप मधु को तो थोड़े से गर्म पानी में मिलाकर उसका यूज़ कर सकते हैं। वो जैसे जैसे रेसिपीज़ में ज़रूरत पड़ेगा वैसे वैसे हम आपको आगे बताते जाएँगे। तो ये हो गया हमारा तीसरा चीज़ यानी पानी। तो हमने लकड़ी देखा जो बेस बनेगा, हमने गोंद देखा जो कोन को बनाए रखेगा, और हमने लकड़ी देखा जो हमें बनाने के लिए ज़रूरत पड़ेगा कोन को। जो चौथा हमारा आखिरी चीज़ है, और यूँ कह लीजिए कि जो धूप धूप का जो रूह होगा, यानी जो धूप का आत्मा होगा, जिससे खुशबू आएगी, वो हमारा जो भी होगा, वो हम आपको एक एक करके जो मेरे पास सामान है, वो हम दिखा रहे हैं, ताकि आपको ये एक आइडिया लग जाए कि हम अपने धूप के लिए क्या क्या यूज़ कर सकते हैं। तो वो अब हम देखेंगे। ओके सो सबसे पहले मेरे पास ये है धूमन। ये है धूमन। ये आपको बड़ी आसानी से आपके पंसारी दुकान पे मिल जाएगा। यहाँ हम आपको सारा कुछ दिखाएँगे, लेकिन आपको ये सारा मैक्सिमम चीज़ आपको आपके पंसारी दुकान पे ही मिल जाएगा या फिर अमेज़न पे तो मिल ही जाएगा। तो पर आप अपने पंसारी के दुकान पर पहले जाइएगा, क्योंकि अमेज़न पे कभी कभी चीज़ थोड़ा सा महँगा पड़ भी जाता है। तो आपको ये हम दिखा देना चाहते हैं कि क्या सब चीज़ है जो आसानी से आपको अपने पंसारी के दुकान पे मिल जाएगा। तो ये है धूमन, ये पूरी लकड़ी है आई मीन सॉरी ये पूरा गोंद है, एक पेड़ का गोंद होता है ये। इसका आपको पाउडर भी मिल जाएगा। तो अगर आपको पाउडर मिल जाए तो आप पाउडर लीजिएगा और वो ले सकते हैं। और ये है हमारा धूमन। ये हमारे पास है दुर्गेश्वरी सम्ब्रानी पाउडर, ये है साइकिल ब्रांड का। और ये इसका खुशबू बहुत अच्छा होता है और ये मुझे बहुत पसंद है पर्सनली। और इसका धूप हम बहुत बनाए, इसका धूप बहुत ही अच्छा खुशबू होता है इसके धूप का। और ये जो है दस रुपए का है, बीस ग्राम। ये अगर आप एक ले लेंगे तो कम से कम आपका जो है दस बैच तो धूप बन ही जाएगा, अगर छोटे छोटे बैचेस बनाएँगे, क्योंकि जैसे हम धूप बनाते हैं तो पाँच से दस धूप का बनाते हैं एक बार में। तो अगर आप बड़ा धूप भी, बड़ा बैच भी बनाना चाहते हैं तो वो इससे बहुत सारा धूप बन जाएगा। ये बहुत सारा है बीस ग्राम। और एक बार शुरू में जब आप बनाएँगे तो आप थोड़ा ही बना के देखेंगे। आप ये देखिए कि आपको ये खुशबू पसंद है कि नहीं, घर में सारे लोगों को पसंद होना चाहिए। हम ऐसा कुछ नहीं जलाए ना कि जो घर में और लोगों को पसंद ना आए, तो वो देख लीजिएगा। लेकिन ये सम्रानी का पाउडर जो है ये बहुत जो एक टिपिकल धूप का खुशबू होता है ना, वो आपको लगेगा और बहुत अच्छा लगेगा। और ये इसलिए अच्छा है, बिल्कुल ये रेडीमेड है और मैदा से भी पतला, बिल्कुल जैसा टैल्कम पाउडर होता है वैसा पतला है और धूप बनाने में ये बहुत ही आसानी से यूज हो जाता है। इसमें आपको कोई मेहनत नहीं करना है, इसीलिए ये जो है काफी अच्छा है। ये सॉरी, ये बीस रुपए का है, पचास ग्राम, ये आप देख सकते हैं। तो ये हम ले सकते हैं। ये साइकिल ब्रांड का है, ये आपको साइकिल ब्रांड के वेबसाइट से मिल जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हैं, या फिर आप अपने लोकल पंसारी के दुकान पर जाकर भी उनसे पूछ सकते हैं कि आपको सम्रानी पाउडर चाहिए, तो आप ये ले सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास ये खस का पाउडर है। इस खस के पाउडर को हम बेस में भी कभी यूज कर सकते हैं, जैसे आधा लकड़ी पाउडर ले लिया और आधा ये ले लिया, और उसके अलावा जो है इसको हम खुशबू में भी यूज कर सकते हैं। तो ये है हमारा खस का पाउडर। ये बिल्कुल पतला सा पाउडर है, ये बड़ी आसानी से जो है हमारे धूप में यूज हो जाएगा। उसके अलावा ये मेरे पास है लोबान सम्रानी, जो हम औरबिंदो आश्रम से लिए थे। औरबिंदो आश्रम अगर आपका आना जाना हो तो आपको इस तरह का पैकेट काफी मिल जाएगा। ये ऑनलाइन भी एक्चुअली सब कुछ मिल ही जाता है। तो ये है सेम यही चीज जो है हम गुड अर्थ से भी लिए थे, तो ये गुड अर्थ का है और ये जो है औरोशिखा का है। ये हम एक्चुअली बहुत पहले लिए थे, ये हम काफी दिनों से रखे हुए हैं। तो ये तीन सौ रुपए का है, दो सौ ग्राम, और जो ये है ये पचास ग्राम है नब्बे रुपए का। तो आप शुरू में थोड़ा ही लीजिए ताकि आप ये देख लें कि बनता कैसे है, उसके बाद आप आगे और ले सकते हैं। ये मेरे पास इलायची पाउडर था जो खत्म हो गया, लेकिन हम आपको सिर्फ ये दिखाना चाहते हैं कि ये इलायची पाउडर भी हम यूज करते हैं और उसका भी हम आपको रेसिपी बताएँगे। तो ये अगर आपके पास इलायची पाउडर या तो आप घर में ही उसको कूट के जो है पीस के रख लीजिए, कपड़ छान करके, या फिर मैदा से छान के, मैदा की छन्नी से छान के।
तो ये हो गया हमारा। इसके अलावा मेरे पास दालचीनी पाउडर है। ये बहुत ही महीन, एकदम टाल्कम पाउडर जैसा जो है दालचीनी पाउडर है। ये बहुत आराम से आपके धूप में यूज होता है और बहुत अच्छा काम करता है। तो ये है हमारे पास। इसके अलावा मेरे पास पतंजलि का जवड़ू पाउडर है। इसको समाधि पाउडर भी कहते हैं या बॉडी Incense कहते हैं। यूजली इसको जो लोग जब ध्यान वगैरह करते हैं उस समय लगाते हैं, कहते हैं कि इसके खुशबू से ध्यान लगाने में सहायता मिलती है। तो ये हमारा पतंजलि का जवड़ू पाउडर है। ये भी आपको बहुत आसानी से ऑनलाइन मिल जाएगा। और इसमें कहते हैं कि ये अंठानवे प्रतिशत तक इसमें हर्बल इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपके शरीर को बहुत अच्छी खुशबू देती है। ये पंद्रह ग्राम का है और ये एक सौ पचहत्तर रुपए का है। तो काफी महँगा है, आपको बिल्कुल शुरू में इसको लेने की जरूरत नहीं है। मेरे पास था इसीलिए हम दिखा दी, क्योंकि ये काफी पतला है और ये धूप में बड़ी आसानी से यूज हो जाएगा और इसका खुशबू भी बहुत अच्छा है। तो ये आप देख सकते हैं, ये है। इसके अलावा मेरे पास लोबान है जो कि कुछ इस तरह से आपको जो है आपके पंसारी के दुकान पे मिल जाएगा। छोटे से पैक में ये दस बीस रुपए में मिल जाएगा। ये शायद दस रुपए का था। इसी तरह से ये एक दूसरे ब्रांड का भी लोबान है, सेम ऐसा। ये ये आपको आपके पंसारी के दुकान पे बड़ी आरा, आराम से मिल जाएगा, बहुत ही आसानी से। ये मेरे पास साइकिल ब्रांड का धूनो है, सेम यही चीज है जो धूनो है मेरे पास। और ये है सौ ग्राम है, पचास रुपए का। ये साइकिल ब्रांड का है, ओम शांति का। ये भी मैंने साइकिल ब्रांड के वेबसाइट से ही लिया था, या आपको आपके लोकल पंसारी के दुकान पे मिल जाएगा प्योर धूनो। ये आप ले सकते हैं। ये मेरे पास एक प्रकार का गूगल है जो लोकल पंसारी दुकान से मैंने लिया था। गूगल भी आपको पंसारी दुकान पे बहुत तरह के मिल जाएँगे, आपको जो भी मिल जाए। ये है गूगल। गूगल में ही ये और एक अलग प्रकार का गूगल है जो मैंने चांदनी चौक से किसी से लिया था। ये थोड़ा सा इसका क्वालिटी ज्यादा अच्छा है, ये ऐसा है। तो ये हो गया। ये भी मेरे पास एक राजकमल का शुद्ध गूगल करके है। ये तो अभी मैंने खोला भी नहीं है। तो ये गूगल है, इसका हम प्रयोग कर सकते हैं, करेंगे इनफैक्ट। ये केसर है, ये मेरे पास कल ही मैंने खरीदा। ये बेबी सैफरन का जो है पचास एम जी केसर में मुझे बीस रुपए में मिला और बेबी सैफरन एक्चुअली हमको ट्राई करना था तो ये हम ले आए। ये सैफरन केसर जो है इसको भी हम धूप में इस्तेमाल करेंगे, ये आप देखेंगे कैसे। उसके अलावा कल फिर मैंने एक लोबान खरीदा है, सम्रानी लोबान खरीदा है जो कि ऐसा कुछ आया है। इसका ब्रांड नेम जो है अप्पू, ब्रांड नेम अप्पू है इसका।
ये अप्पू समरानी, ये ये बैंगलोर का है, बैंगलोर का मैन्युफैक्चरिंग आप जैसा कि देख सकते हैं। तो ये पचास ग्राम का है, चालीस लिखा हुआ है और हमको मेरे दुकानदार से जो है पंसारी की दुकान से तीस रुपए में मिला। ये एक्चुअली पंसारी की दुकान से नहीं, ये हमको किसी ग्रोसर से ही मिल गया था, जिनके पास दाल चावल वगैरह सब था, उनसे ही मिल गया था। तो ये हो गया हमारा। इसके अलावा मेरे पास थोड़ा सा चंदन पाउडर है, जो बिल्कुल टैल्कम पाउडर जैसा पतला। तो चंदन का बुरादा और चंदन पाउडर दोनों अलग है। चंदन का बुरादा जो है वो थोड़ा सा खुरदुरा होता है और उसको हम बेस में यूज करते हैं, और चंदन का पाउडर जो है वो बिल्कुल पतला ऐसा टैल्कम पाउडर जैसा होता है। इसको हम एरोमेटिक में यूज करते हैं, यानी कि खुशबू प्रदान करने के लिए यूज करते हैं। ये हो गया। ये एक और प्रकार का मेरे पास लोबान है। ये गुड़गांव सदर बाजार से मैंने पंसारी की दुकान से लिया था। ये लोबान है मेरे पास। आ, ये शायद महंगा पड़ा था मुझे, सौ सौ ग्राम जो है मेरे को दो सौ ढाई सौ कुछ ऐसा पड़ा था। तो ये है। ये मेरे पास जो है देसी कपूर है, भीमसेनी कपूर। ये मैंने बस इस उसमें रख लिया है, डिब्बे में रखा है, सॉरी कॉफी के बॉटल में रखा है। तो ये कपूर है, ये काफी महंगा आता है एक्चुअली, पच्चीस सौ या अट्ठाईस सौ का जो है किलो आता है। तो ये आप थोड़ा भी ले लेंगे क्योंकि ये इतना खुशबूदायक होता है, इतना सुगंध होता है इसमें कि आपको बस बिल्कुल थोड़ा सा ही इस्तेमाल इस्तेमाल करना और उसका खुशबू बहुत ही अच्छा होता है। तो आपको ज्यादा ये नहीं चाहिए। आप शुरू में ट्राई करने के लिए बिल्कुल पचास ग्राम जो है नब्बे से सौ रुपए के बीच में आपको जो मिल जाए बस आप उतना लेके आ जाइए। ये हो गया हमारे पास। तो आई थिंक दैट्स ऑल, यही है मेरे पास। हाँ, ये मेरे पास मधु है। किसी किसी धूप में हम मधु भी यूज करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप पानी में थोड़ा सा मधु घोल के भी यूज कर सकते हैं। किसी किसी लूज Incense में जो Incense पाउडर हम बनाएंगे उसमें भी मधु का जरूरत होता है। ये एक्चुअली मधु पुराना हो गया तो ये आप देख रहे होंगे नीचे क्रिस्टलाइज कर गया है। तो ये मधु, आपके पास कोई भी मधु हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सब सारी चीजें हैं जिनको हम अपने एरोमेटिक्स में यूज करेंगे। आ, तो आज जैसा कि आपने देखा कि हमने ये बताया कि हम धूप बनाने के लिए हमें, घर में धूप बनाने के लिए हमें चार चीजों की जरूरत पड़ेगी। बेस, जिसमें कि लकड़ी का बुरादा होगा, इसमें आप जितना अच्छा लकड़ी का बुरादा लेंगे आपका धूप का खुशबू उतना अच्छा होगा। दूसरा है हमारा गोंद, जो मेरे पास गोंद कटीरा का पाउडर है जो आप ऑनलाइन ले सकते हैं। गोंद कटीरा वो जो हम गर्मियों में खाते हैं रबड़ी फलूदा में डालकर, वो नहीं जो हम ठंड में खाते हैं लड्डू में बनाकर, वो वाला नहीं। तो रबड़ी फलूदा वाला जो गोंद होता है, गोंद कटीरा, उसका हम पाउडर ही लें। उसको हम टुकड़ों में भी अगर लेंगे तो क्रिस्टल्स अगर लेंगे तो उसको अच्छा होगा कि अगर आप पाउडर करके और उसको मैदे से, के छन्नी से छान के रखिए ताकि उसको धूप में यूज़ करने में आसानी हो। टुकड़े आप यूज़ नहीं कर पाएँगे। तो ये है। तीसरा हमारे पास है जल। उसमें आपके पास नॉर्मल पानी हो, गंगा जल हो, गुलाब जल हो, बल्कि आपके पास अगर गौमूत्र अर्क हो, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। केवड़ा जल हो, आपको अगर किसी प्रकार का हाइड्रोजोल वगैरह ऑनलाइन कहीं मिल जाता है तो आप हाइड्रोजोल्स यूज़ कर सकते हैं। हाइड्रोजोल्स वो होता है कि जब इसेंशियल ऑयल बनाने के लिए जब हम कोई जब पानी का इस्तेमाल होता है, उस पानी को भी लोग हाइड्रोजोल के रूप में बेचते हैं तो वो भी काफ़ी सुगंधित होता है तो उसको यूज़ कर सकते हैं। और चौथा जो हमारा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, वो सारा हमारा एरोमेटिक्स है, जो हमारे पास जो भी खुशबू का चीज़ हो उसमें हम जो मैंने आपको दिखाया, लोबान हो गया, गुग्गल हो गया, कपूर हो गया, धूमन हो गया सरर हो गया, चंदन पाउडर हो गया केसर हो गया, इलायची पाउडर हो गया, दालचीनी पाउडर है, आपके पास तेज पत्ते का पाउडर हो, आप जायफल, जावित्री कोई भी ऐसा कोई मसाला जिसमें हमारे पास खुशबू काफ़ी अच्छा होता है, उसको हम यूज़ कर सकते हैं और वो बहुत ही अच्छा काम करता है। तो ये हमने देखा कि हमें घर पर धूप बनाने के लिए किन सब सामग्रियों की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपको इसमें कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आपका क्या कंफ्यूजन है, हम उसको क्लियर कर देंगे। और अब अगला स्टेप जो है, अगले बार हम आपको ये दिखाएँगे कि हम घर पर धूप बना कैसे सकते हैं। तो हम धूप कोन कैसे बनाएँ, ये हम आपको अगले एपिसोड में दिखाएँगे। बाकी अगर आपको ऐसा लगता है कि इस एपिसोड से किसी को कुछ सीखने को मिल सकता है, इस श्रृंखला से किसी को धूप बनाना अगर किसी को चाहिए सीखना है तो सीखने को मिल सकता है तो आप उनके साथ शेयर कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको एक लाइक कीजिए। लाइक करने से एक और फ़ायदा होगा कि ये आपके फेवरेट लिस्ट में आ जाएगा, ताकि आप जब दोबारा कभी इस वीडियो को देखना चाहें तो आपको बिल्कुल बहुत ज़्यादा ढूंढना ना पड़े, आराम से आपको मिल जाए। तो आप इसको लाइक कीजिएगा तो आपके फेवरेट लिस्ट में आ जाएगा, आपके पास ये हमेशा ही अवेलेबल रहेगा इजीली ढूंढ पाने के लिए। तो आप वैसा कर सकते हैं। आपके पास जो भी अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में बताइए और ये भी बताइए कि आगे आपको अगर किसी पर्टिकुलर तरह का धूप अगर आपको सीखना है, मान लीजिए आपको इलायची का धूप धूप सीखना है, तेज पत्ते का धूप सीखना है, या फिर आपको लोबान, गूगल जो भी चाहिए तो आप वो बताइए तो हम आपको रेसिपीज़ फिर उस हिसाब से बताएँगे। मेरे लिए भी रेसिपी आपको बताने में आसान होगा। तो स्टार्टिंग में जो है आप चंदन का बुरादा ले लीजिए लकड़ी के लिए। आप एक ये ले लीजिए समरानी पाउडर आपके एरोमेटिक के लिए। नॉर्मल पानी या फिर गंगा जल आप यूज़ कर लीजिएगा जल के लिए। और जो गोंद कटीरा पाउडर है वो आप खरीद लीजिए, वो आपके गोंद में, वो आपके सारे ही रेसिपीज़ में काम आएगा। तो चंदन पाउडर हो गया, समरानी पाउडर हो गया गोंद का पाउडर हो गया और पानी, बस यही चीज़ आपको शुरू में चाहिए।
एक और बात बता देना चाहें कि गूगल वगैरह या लोबान जो होता है, धू, जैसे ये हो गया धूना वगैरह तो इस तरह का जो भी आपके पास गोंद मटेरियल जो होगा जिसको आप यूज़ करेंगे, उसको पहले आप फ्रिज में जो है, फ्रीजर में फ्रीजर में आप उसको दो से तीन घंटे रखेंगे ताकि वो बिल्कुल सख्त हो जाए। उसके बाद जब आप उसको ओखली में कूटेंगे तो वो बड़ी आसानी से कूट जाएगा। और उसको आप मिक्सी में ना कूटें, क्योंकि अगर वो मिक्सी में या तो आप अगर मिक्सी में ही उसको कूटना चाहते हैं तो उसको थोड़े थोड़े देर पर जो है ना मिक्सी को पल्स करके बस कूटिए, उसको बिल्कुल एक पर या आगे करके मत कूटिए, ताकि क्योंकि वो फिर जैसे गर्म होगा तो वो पिघलने लगेगा, वो आपकी मिक्सी को भी खराब कर देगा और आपके भी किसी काम का नहीं रहेगा। तो आप उसको पल्स करके यूज़ कीजिएगा और फिर उसको आप मैदा की छन्नी से छान के जो सबसे बिल्कुल बारीक जो है ना बिल्कुल टाल्कम पाउडर मैदा के जैसे जो आपका हिस्सा निकले, आप उसका प्रयोग कीजिएगा। तो ये हो गया। तो ये था हमारा आज का एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको इससे कुछ सीखने को मिला हो और आपको ये पसंद आया हो। आपका जो भी डाउट्स हो, आप सब कुछ कमेंट सेक्शन में बताइए, हम आपको उस डाउट्स को क्लियर करेंगे। बाकी आगे आने वाली श्रृंखला में हम आपको धूप कोन बनाना सिखाएँगे और एक धूप पाउडर लूज इंसेंस भी बनाना सिखाएँगे, तो वो आप देखते रहिएगा। आज के हमारे एपिसोड के लिए इतना ही। जब तक अब हम अगली बार मिलें, तब तक अपना और अपने प्रियजन का खास ख्याल रखिए। नमस्ते।